नमस्कार दोस्तों, TPA insights में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे raksha tpa के बारे में। बहुत सारे लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं होती है कि हमने कोई health insurance policy purchase कर ली है तो उसका इस्तेमाल कैसे करना है। कॉरपोरेट के अंदर भी बहुत सारे एम्प्लॉय ऐसे होते हैं जिनके पास health card तो होता है लेकिन उनको इस्तेमाल करने का प्रोसेस नहीं पता होता, तो वो इस झंझट में नहीं पड़ना चाहते और उनको जानकारी भी नहीं होती कि इस कार्ड का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि raksha का जो health card है या जो raksha tpa का जो health card है या health policy है, उसका इस्तेमाल हम अपने ट्रीटमेंट में बहुत अच्छे से करा सकते हैं। उसका पूरा प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ। एडमिट के टाइम पे हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो सारा कुछ इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिए। चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के टाइम में health insurance बहुत ही बड़ी ज़रूरत की एक चीज़ हो गई है और होना भी चाहिए सब लोगों के पास, क्योंकि आजकल बीमारियाँ बहुत तरह की बढ़ चुकी हैं। तो health insurance आप लोगों के पास रहेगा या आपकी फैमिली के पास रहेगा तो आप लोग सेफ रहेंगे, आप लोगों को प्रोटेक्ट करेंगी। वो कोई फाइनेंशियली बर्डन आप लोगों पे आएगा तो उसमें आप लोगों का हेल्प करेगा वो health card या health policy. तो अगर आप लोगों के पास एक raksha का कार्ड है, raksha tpa का कार्ड है या raksha health insurance की कोई Policy है और आप लोग उसका इस्तेमाल करना नहीं जानते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए होने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। मैं बताने वाला हूँ कि ये जो कार्ड आपका बन जाता है, raksha का जो कार्ड health insurance बन जाता है, तो इसका एक, एक महीने का वेटिंग पीरियड होता है इंडिविजुअल Policy के अंदर। raksha tpa की जो Policy होती है health insurance की, वो दो टाइप की होती है। एक इंडिविजुअल Policy होती है, कॉर्पोरेट Policy होती है। तो इंडिविजुअल Policy के अंदर क्या होता है कि हम अपनी मर्ज़ी से कोई प्लान परचेज़ करते हैं, जो प्लान हमारी फैमिली के लिए ज़रूरी होता है और अफोर्डेबल होता है, उसका जो प्रीमियम वगैरह होता है वो हमारे बजट में होता है। उस हिसाब का कोई प्लान हम परचेज़ करते हैं किसी नज़दीकी एजेंट से या ऑनलाइन पोर्टल से, जैसे पॉलिसी बाज़ार वगैरह से। और दूसरा होता है कॉर्पोरेट Policy. कॉर्पोरेट Policy में क्या होता है कि उसमें अगर हम किसी कंपनी के अंदर एम्प्लॉई है या किसी प्राइवेट संस्था में हम काम कर रहे हैं या किसी प्राइवेट बैंक के अंदर काम कर रहे हैं, तो वहाँ का जो मालिक है या एम्प्लॉयर है वो अपने एम्प्लॉई का health insurance कराता है, एम्प्लॉई का भी कराता है और एम्प्लॉई की फैमिली का भी कराता है। तो बहुत सारे एम्प्लॉई जो होते हैं उनको ये नहीं पता होता है कि उनका भी एक health card यहाँ बना हुआ है या बन सकता है। तो आप लोग जिस कंपनी में काम कर रहे हो तो आप वहाँ पे पता भी कर सकते हो। आजकल ज़्यादातर कंपनियों में जो कंपनी है अपने एम्प्लॉय को health प्रोटेक्शन के लिए एक health insurance Policy दे रही है। तो अगर आप लोगों ने नहीं लिया है तो आप ले लीजिए, पता कर लीजिए अपने कॉरपोरेट के अंदर, अपनी कंपनी के अंदर या अपने एचआर वगैरह में, या कोई पुराना साथी है उससे आप पता कर सकते साथी है आप उससे पता कर सकते हो कि हमारी जो कंपनी है उसके अंदर कोई health insurance Policy भी लागू है क्या। अगर लागू है तो आप अपनी फैमिली के लिए फटाफट ले लीजिए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरत की चीज़ है। जितना ज़्यादा पुराना पॉलिसी रहेगा उतने बेनिफिट आप लोगों को ज़्यादा मिलने वाले हैं। तो कॉर्पोरेट पॉलिसी में अपनी मर्ज़ी नहीं चलती है, ये जो कॉर्पोरेट वाले अपनी मर्ज़ी से जो प्लान परचेज करते हैं वही एम्प्लॉय पे लागू होते हैं। इंडिविजुअल पॉलिसी और कॉर्पोरेट पॉलिसी की दोनों की टर्म्स अलग-अलग होती है, दोन-, दोनों की कंडीशन अलग-अलग होती है। तो वो आप लोगों को जब आप पॉलिसी परचेज़ कर रहे हो या पॉलिसी आपके हाथ में आ गई है तो पॉलिसी की टर्म्स आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेनी है ताकि आपको क्लेम लेते टाइम कोई प्रॉब्लम ना आए। इसके बाद आता है health insurance policy purchase करने के बाद कि हम उसको किस हॉस्पिटल में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए हमें क्या पता करना है कि किस हॉस्पिटल में हमारा कार्ड चलेगा। उसके लिए हमें रक्षा की वेबसाइट पे जाना है, raksha tpa की। वहाँ पे हमें अपने नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट निकालनी है। उस लिस्ट में क्या देखना है, हमें पहले तो अपना स्टे-, स्टेट सेलेक्ट करना है, फिर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, या अगर वहाँ पे पिन कोड का ऑप्शन आ रहा है तो पिन कोड डालिए आप। और वो सेलेक्ट करने के बाद आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट में जितने भी हॉस्पिटल raksha tpa के साथ जुड़े हुए हैं उनकी सभी की लिस्ट आ जाएगी। जो आप लोगों को अच्छा लगे, जो आप लोगों के नज़दीक हो, आप उस हॉस्पिटल में जाके अपना ट्रीटमेंट करा सकते हो। जब हम किसी नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर ट्रीटमेंट कराने जाते हैं तो सबसे पहले हमें डॉक्टर को ओपीडी में दिखाना होता है। डॉक्टर को लगता है कि इस पेशेंट को एडमिट होने की ज़रूरत है, उसी कंडीशन में ही हमारा कार्ड चलेगा और उसी कंडीशन में हम हॉस्पिटल में एडमिट हो सकते हैं। डॉक्टर के एडमिट होने के बाद हमें क्या करना है कि हमें TPA की टीम से मिलना होता है। सभी हॉस्पिटल के अंदर एक TPA की टीम होती है, उनसे मिलना होता है, उनको अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाने होते हैं पॉलिसी से रिलेटेड, अपनी आईडी देनी होती है, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये सब वहाँ पे देने होते हैं। वो एक प्री ऑथराइजेशन फॉर्म पे साइन कराएंगे आप लोगों के, और कैशलेस का पूरा जो प्रोसेस होता है वो खुद देखेंगे, खुद शुरू करेंगे। आप लोगों को सिर्फ TPA टीम से कोऑर्डिनेट करना है, उनके टच में रहना है अगर नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर आप ट्रीटमेंट करा रहे हो। दूसरा, मिनिमम चौबीस घंटे आप लोगों को एडमिट होना पड़ेगा, चाहे वो इंडिविजुअल पॉलिसी हो चाहे कॉर्पोरेट पॉलिसी हो। अगर ओपीडी की अलग से कोई आप लोगों ने प्लान ले रखा है तो वो एक अलग चीज़ है, अदरवाइज़ मिनिमम जो टाइम होता है, जो क्राइटेरिया होता है इंश्योरेंस कंपनी का, health insurance कंपनी का, वो चौबीस घंटे एडमिट होने का होता है। तो वो इंडिविजुअल में भी यही होता है, कॉर्पोरेट पॉलिसी में भी होता है, दोनों में ही होता है। ये तो कैशलेस वाला बता दिया जो नेटवर्क हॉस्पिटल में आप लोगों को अपना ट्रीटमेंट कराना है। उसके बाद आता है non network hospital. Non network hospital का मतलब होता है जो हॉस्पिटल raksha tpa की लिस्ट में ऐड नहीं है या उनके साथ टाई अप नहीं है जिन हॉस्पिटल का raksha tpa वालों के साथ। उसके बाद हमें क्या करना है, कई बार क्या होता है कि बहुत अच्छा हॉस्पिटल है लेकिन वहाँ पे रक्षा का आ, कार्ड हमारा नहीं चलेगा, तो लेकिन हमें ट्रीटमेंट वहीं पे कराना है। तो उस कंडीशन में आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग अपना ट्रीटमेंट कराइए वहाँ पे।
ट्रीटमेंट कराने के बाद सभी पेमेंट्स आपको खुद करनी पड़ेगी। जितनी भी आप लोगों ने वहाँ पे पेमेंट्स की है उनकी सभी रिसिप्ट लेनी है वहाँ से। डिस्चार्ज के टाइम पे फाइनल बिल लेना है, डिस्चार्ज समरी लेनी है, लैब टेस्ट हुए हैं तो उनके रिपोर्ट लेनी है। जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे बना है पेमेंट देते टाइम पे, वो सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को वहाँ से लेने हैं। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को क्लेम फॉर्म ए और बी भरना है। वो raksha tpa की वेबसाइट पे मिल जाएगा। जो एक रिम्बर्समेंट का फॉर्म आता है उसको क्लेम फॉर्म ए और बी भी बोलते हैं। वो फॉर्म भरना है आप लोगों को। सभी बिल्स पे और फॉर्म पे साइन स्टैम्प होगी हॉस्पिटल की, और वो अच्छे से आप लोगों को भरना है, चेक करना है। बिल पे जो अमाउंट है वही अमाउंट उसके अंदर डालना है। अमाउंट जो है मिसमैच नहीं होना चाहिए, जो आप क्लेम फॉर्म के अंदर डालें और जो आपका एक्चुअल अमाउंट है वो सेम होना चाहिए, नहीं तो क्वेरी लगेगी। वो सारा कुछ फॉर्म भरने के बाद, सारे डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग में लगाने के बाद हमें इंश्योरेंस कंपनी के पास भेजना होता है। इंश्योरेंस कंपनी उस, उस क्लेम को चेक करती है, उनको लगता है कि ये क्लेम जेन्युइन है, उनको लगता है कि इसमें सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट है, तो उस क्लेम को अप्रूवल दे देती है, उस क्लेम को पास कर देती है और जो आपका अमाउंट होता है वो आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। लेकिन अगर उनको डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं लगते हैं तो वो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स करके क्वेरी लगाते हैं। तो आप लोगों को घबराना नहीं है, उस क्वेरी का आंसर करना है बहुत अच्छे से समझ के और उस पर जवाब जितना जल्दी हो सके आप लोगों को देना है। क्वेरी का आंसर देने के बाद आप लोगों का क्लेम फिर से प्रोसेस में आ जाएगा और उनको लगता है कि अब कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं, क्लेम एकदम सही है, सारे डॉक्यूमेंट्स एकदम ओके हैं, तो वो आप लोगों का क्लेम पास करके आपके खाते में पैसे डाल देंगे। तो आपका जो raksha का health card है वो इंडिविजुअल पॉलिसी, कॉर्पोरेट पॉलिसी दोनों बताया मैंने। कैशलेस में कैसे यूज़ होगा वो मैंने बताया, रिम्बर्समेंट में कैसे यूज़ होगा वो मैंने बताया। तो Raksha health insurance TPA card कैसे यूज़ होगा, कैसे इस्तेमाल होगा, इसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए मुझे कि क्या-क्या आपके मन में सवाल है, क्या-क्या आपके डाउट्स हैं, तो मैं उन सभी सवालों का जवाब आप लोगों को दूंगा। चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।